Hello student, I am Kirti Sagar from G P S Abad. हम आपका पढ़ रहे हैं स्टील स्ट्रक्चर ड्राइंग और हमारा लेक्चर नंबर फोर। तो हम आपका सिंपल स्टील फिंग ट्रस पढ़ चुके हैं, वो कैसे बनाना है मैं आपको बता चुकी हूँ। ये इसकी डिटेल्स हैं जो आपकी मांगी जाती हैं, ठीक है। आप ट्रस बनाएंगे तो आपको उसके साथ डिटेल्स भी बनानी पड़ेंगी। तो ये आपका क्या है, फर्स्ट है ये joint at ridge with capping. ये कौन किस चीज़ पे डिटेल है आपकी, जॉइंट्स जो आपके ऊपर होते हैं, चाहे तो आप इन्हें नेम भी दे सकते हैं, ये रिज विथ कैपिंग में। तो देखिए आपको पता ही है ये आपके क्या है, अपर कॉर्ड्स हैं, टाई बीम है। ये आपकी कौन सी आपकी टाई बीम कौन सी है, ये ये आपकी क्या है, टाई बीम है। और ये क्या है आपका प्रिंसिपल राफ्टर है, ठीक, ये आपका प्रिंसिपल राफ्टर है। और ये आपके रिबिट हैं, रिबिट का डाया क्या है, बारह एम एम सारे रिबिट्स का। और कितने हैं ये, फोर है। और इनके बीच की पिच कितनी है, थर्टी सिक्स। क्यों? क्योंकि डी इंटू थ्री पिच होती है। और ये जो प्लेट से अंदर की तरफ है, और ये कितने हैं, ये यहाँ से भी कितने हैं, D into one point five, ठीक। तो फिर ये आपका क्या है, रिज आपकी कैपिंग है, ये ये आउटर विंग है रिज की और ये इनर विंग है रिज की। फिर आता है ten M M G I J type hook bolt. ये जो आपका ये जो हो, हो दिख रहा है ये आपको हुक, तो ये क्या है आपका टेन एम एम डाया है इस बोल्ट का। और ये इस बोल्ट की इन्होंने थोड़ी सी डिफाइन किया इसको, जी आई का वाशर है ये ऊपर, और ये बिटुमिनस फेल्ट वाटर है, और ये आपका क्या है, जे टाइप हुक बोल्ट। फिर है आपका ये आपकी क्या है, आपकी पर्लिन्स है, आपको पता है ये जो ब्लैक में है ये क्या है आपकी पर्लिन्स है, और ये क्या है आपकी क्लीट्स है। डायमेंशंस इसकी सेम वही रहेंगी जो आपने पहले वीडियो में देखी थी, इसकी डायमेंशन सेम वही है क्योंकि ये उसी पे तो डिटेल्स है। एक चीज़ और, जिस भी स्केल कर पर आप वो ट्रस बनाएं तो आप डिटेल्स के लिए जो स्केल है वो बड़ा कर सकते हैं, ठीक है, डिटेल्स के लिए स्केल चेंज हो सकता है। तो फिर ये क्या है आपका पर्लिन्स है, और ये है आपकी क्लीट, किस में है ये, एंगल में है, I S A, ठीक, आपको दिख भी रहा होगा ये एंगल ही तो है, ये ये एंगल ही तो है इस तरह से, ठीक। फिर है आपका ये है आपकी इस तरह से आपको ये बनाना, आप इसके लिए स्केल बड़ा कर सकते हैं। फिर ये तो आपको पता ही है कट क्यों लगा रखा है, क्यों, क्योंकि हम इस पर डिटेल दे रहे हैं, हमें सिर्फ जॉइंट से मतलब है, जितना हमें हमारा जॉइंट हो जाए। फिर इन्होंने दे रखा है joints of truss with principal rafter. Principal rafter कौन सा था आपका ये, और स्ट्रस कौन सा जो इस तरह से एक जा रहा था, एक इस तरह से भी तो था ना ये, तो ये स्ट्रस है, उस पर ये जॉइंट है, ये आपका प्रिंसिपल राफ्टर है, और ये क्या है आपका स्ट्रस है। ये आपकी क्या है गजट प्लेट है जिसकी थिकनेस कितनी है एट एम एम।
और ये आपके क्या है, रिबिट्स हैं। ये आपको पता ही होगा कि जहाँ पे जॉइंट्स देते हैं हम वहाँ पे मिनिमम रिबिट्स की संख्या कितनी रखते हैं, दो रखते हैं। फिर आता है आपका आपका जॉइंट्स ऑफ, फिर आता है आपका joints of purlins with principal rafter and AC sheet. ये क्या है आपका प्रिंसिपल राफ्टर है। कितनी डायमेंशन इसकी, I S A seventy five into seventy five into eight, मतलब ये चीज़ कितनी है इसकी सेवेंटी फाइव और एट एम एम इसकी थिकनेस है। ये फिर क्या है आपकी ए सी शीट है। मैंने कहा था जब आप डिटेल्स में देंगे तो आप क्या करेंगे, ऐसे ही देंगे, लेकिन खाली जब सीटिंग पर आप डिटेल्स देंगे तो आप कोरुगेटेड शीट बनानी पड़ेगी आपको। वो कैसी होती है, इस तरह से आपकी क्या होती है, कोरुगेटेड शीट होती है। और इसकी भी एक पिच होती है क्या, यहाँ से यहाँ की डायमेंशंस, ठीक। तो उस सीट पे भी आपको डिटेल्स देनी पड़ेगी। फिर क्या है ये आपका, ये आपका क्या है, पर्लिन्स है, एम एस पर्लिन्स। इसका मतलब क्या है, माइल्ड स्टील पर्लिन्स। कितना, seventy five into seventy five into eight, seventy five ये डायमेंशन है, सेवेंटी फाइव ये डायमेंशन, एट क्या है इसकी थिकनेस है। एम एस क्लीट, क्लीट क्या है, सेवेंटी फाइव ये है, सेवेंटी फाइव ये है और एट क्या है इसकी थिकनेस है। जो रिबिट, क्लीट भी तो by the help of rivet से जुड़ा होगा, किससे, प्रिंसिपल राफ्टर से। तो उसके लिए क्या है, जो आपका रिबिट यूज़ किया वो क्या है, बारह डाया बोल्ट और रिबिट। यहाँ पे भी जो आपका रिबिट यूज़ हुआ हुआ है वो बारह डाया का है और ये क्या है आपका नट। फिर इन्होंने क्या दे रखा है इस पर, bituminous felt washer, G I cup washer and ये जी आई नट। जी आई मतलब गैल्वेनाइज्ड आयरन। तो ये था आपका joints of purlins with principal rafter and AC sheets. फिर है आपका joints of purlins with principal rafter and G I sheet. इसमें क्या है, प्रिंसिपल राफ्टर है ये, जैसे कि आपको पता चल रहा है। और ये क्या है आपका पर्लिन्स है, mild steel purlins seventy five into seventy five into eight. ये क्या है, I S A में है, इंडियन स्टैंडर्ड एंगल। क्लीट भी क्या है आपका, M S cleat I S A seventy five into seventy five into eight, eight dia J hook bolt. यहाँ पे जो जे हुक ये जो जा रहा है इसका जो डायमीटर है वो है एट एम एम या एट फाइव। फिर है आपका एक सौ पचास लॉन्ग, एक सौ पचास एम एम क्या है ये लंबा है। फिर क्या है ये आपकी शीट है। फिर है आपका C limpet washer and C I square nut जो जे हुक में हम यूज़ करते हैं, ठीक। फिर आता है आपका ये है आपका क्या, truss fixing to the wall and toe और हील जॉइंट। ये आपका कौन सा जॉइंट है जो ट्रस फिक्स होता है किस पर, वॉल पर। तो देखिए इन्होंने दे रखा है, ये आपको पता ही है, ये क्या है आपका प्रिंसिपल राफ्टर है और ये क्या है आपकी शीट है, एस्बेस्टस कॉरुगेटेड सीट। कॉरुगेटेड मैं आपको बता चुकी हूँ कॉरुगेशन क्या होता है। फिर आता है आपका ये आपका आई एस ए पर्लिन है, आई एस ए क्लीट है, डायमेंशन सेम वही है जो पहले थी। फिर आपका ये जी आई नट है और ten M M dia G I J type hook bolt ये यहाँ पे इन्होंने लगा रखा है। ये आपकी मेन टाई बीम है और ये कितना एंगल है, ये थर्टी डिग्री। ये क्या है आपके रिबिट्स थीन जुड़े हुए हैं और गजट प्लेट क्या आंसर है, ये जो आपको गलत प्लेट है वो एट एम एम थिकनेस है। और ये प्रिंसिपल राफ्टर है, देखिए प्रिंसिपल राफ्टर में सिक्सटी लिखा है, ये गलत है, ये कितना है सेवेंटी फाइव, क्योंकि हमारा प्रिंसिपल राफ्टर कितने का है seventy five into seventy five into eight, तो ये सिक्सटी जो लिखा है आप इसको अवॉइड करें। फिर है आपका कि ये जो है ये, ये क्या है आपका वॉल है कितना चार सौ एम एम थिकनेस। अब आता है आपका बेयरिंग प्लेट तीन सौ इंटू तीन सौ इंटू बारह, कौन सी है जो ये लगी हुई है, ये आपको सेकंड पर दिख रही है, ये ये क्या है आपकी बेयरिंग प्लेट है और ये आपका स्नो एंगल है, एंगल मतलब क्लीट, ठीक, एंगल सेक्शन को आप नॉर्मली क्लीट सेक्शन की तरह बोल सकते हैं। सीमेंट कंक्रीट का आपका वन टू रेशियो फोर में यूज़ हुआ है और इसका ब्लॉक है तीन सौ इंटू चार सौ इंटू दो सौ, तीन सौ आपकी ये वाली डायमेंशन है, दो सौ आपकी डायमेंशन है, चार सौ जो है जो आपको दिख नहीं रही है। बीस एम एम डाया का जो रैक बोल्ट है जिससे क्या किया गया है, ये, ये जो टाई बीम है वो यहाँ तक आनी चाहिए कायदे में, टाई बीम है वो ये यहाँ तक आनी चाहिए। टाई बीम को ही तो बोल्ट की सहायता से इसमें जोड़ा गया है, ये इन्होंने गलत शो कर रखा है, आपको ये ऐसे ही करना है, ठीक है। टाई बीम आपको किस पर रेस्ट करानी है, जो कंक्रीट ब्लॉक है और वो बोल्ट की सहायता से जोड़ना है। तो ये कितने का है, बीस M M dia rack bolt. फिर आता है प्लान, आप रहने दीजिए क्योंकि प्लान नहीं पूछा जाता, प्लान अवॉइड कीजिए। फिर आता है आपका ये देखिए truss fixing to the wall with drainage arrangement, इसमें क्या है ड्रेनेज अरेंजमेंट मांगा गया है। बाकी सारी चीज़ें वही हैं। देखिए क्या टाई बीम किस पे करेगी, रेस्ट करेगी इस पे टाई बीम, आप टाई बीम यहाँ तक लाकर फिर बोल्ट लगाइएगा। ये फिर क्या है दो सौ एम एम रैक, सॉरी बीस फाइव रैक बोल्ट है, सीमेंट कंक्रीट ब्लॉक है कि तीन सौ ये डायमेंशन है, दो सौ ये डायमेंशन है, चार सौ जो विजिबल नहीं है। फिर है ये आपका क्या है, ये आपका क्या है प्रिंसिपल राफ्टर है। नेक्स्ट अब क्या है ये फिर से ये सेम सिचुएशन वही है जो वहाँ पे रखा हुआ था। कितना है ये माइल्ड स्टील एंगल पर्लिन और ये क्या है माइल्ड स्टील एंगल क्लीट, और ये आपका जे हुक है, सारी डायमेंशन सेम वही रहनी है जो आपकी थी। फिर ये कि कितना रेस्ट कर रहा है, इस पर निकला हुआ कितना है दो सौ पच्चीस, ठीक। फिर आता है ई फिलर प्लेस, ये जो आपको दिख रही है डायमेंशन, और ये क्या है आपका ड्रेनेज सिस्टम। क्या है ये? ड्रेनेज सिस्टम। आप चाहें तो इसके नीचे पाइप भी जोड़ सकते हैं इस तरह से, और पाइप को भी इस तरह से रेस्ट करा सकते हैं, क्योंकि पाइप लगा हुआ होता है नॉर्मली। इस दोनों इसमें शो नहीं किया है, बट ओके। तो क्या है फिर आपका ये? यह है आपका brick on edge course projection 20। ये प्रोजेक्शन निकाल रखा है इन्होंने ब्रिक का। 150 phi half round asbestos seam cement eave gutter. इसका जो डाया है वो कितना है? 150 एम एम। फिर क्या है आता है आपका, तो ये आपकी डिटेल्स थी किस पे, truss fixing to the wall with drainage system. अगर आप मेन ट्रस बना लोगे तो डिटेल्स बहुत ईजी हैं, सेम वैसे ही बनाई जाती हैं। फिर आता है आपका क्या, ये है cross section through corrugated sheet. देखिए अब जब ये सीट पर डिटेल्स मांग रहा है तो आपको डिटेल्स कुछ इस तरह से देनी होगी। जब आप नॉर्मली दे रहे थे तो आप सीट एक सिर्फ प्लेन वे में ले रहे थे, लेकिन नॉर्मली सीट होती नहीं है प्लेन, वो किस तरह से होती है, इस तरह से। और ये क्या होता है आपका कॉरुगेशन, इसको बोलते हैं हम कॉरुगेशन या कॉरुगेटेड शीट इसको बोल रहे हैं, ये होता है आपका कॉरुगेशन। तो इसकी पिच देखिए कितनी है, कितनी है, 150 पिच, ठीक। और 60 साइड लैप, 60 साइड लैप मतलब अगर दो सीट्स को मिलाएंगे तो वो 60 एम एम साइड लैप में होनी चाहिए, ठीक है, ओवरलैपिंग होनी चाहिए। और ये आपका स्टील पाइलिंस है, जे बोल्ट बोल्ट है, बाकी इन्होंने दे रखा है। और ये कितनी है इसकी थिकनेस है 50, थिकनेस तो सॉरी 6 थिक है इसकी। ये जो मतलब कॉरुगेशन इसमें है वो कितना है, 50 एम एम का। ये कुछ इस तरह से देखिए। तो ये था आपका डिटेल्स विथ ट्रस, ठीक है, या जो आपका ट्रस आपने जो पढ़ा था फिंक ट्रस पिछली वीडियो में, ये क्या थी उसकी डिटेल्स। तो नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे फ्रेंच फिंक ट्रस, वो क्या होता है, उसकी डिटेल्स कैसे दी जाती हैं, ये मैं नेक्स्ट क्लास में बताऊंगी। Thank you class.